इस वक्त जो कंडीशन है ट्रैक की और स्टेशन की आपके सामने है यहाँ पर अभी वर्किंग प्रोग्रेस अभी बिल्कुल भी नहीं है और मैं इस वक्त हूँ नौर काजमाबाद रिल्वेज स्टेशन के उपर कि सिर्फ यह के कचरा वागर जो है ट्रैक से उपर से हटा दिया गया है ट्रैक की हालत आपके सामने ही है कि अब कर दो कि अब कर दो कि यह सबसे में आप कह सकते हैं सबसे पहले जो नौर्थ नाजमाबाद का अब इसके स्टेशन के अंदर जो में चीजस है वो यह कि सामने आपको दिख रहा होगा ट्रैफिक जाते वे नजर आ रही होगी जो में रूट का ग्रीन बस का जो में रूट की पहले जनला पर घृट फ्लावर में ऐसंको सहिती है साथरें चोड़ कारुक्सी सबाड़ में गौथा उद्यजिक्षाय कई अब बात ईयुक्ति बारे है कि इसे सारा तन डश से बार धू WAS तो ट्रेक की जगह बन चुका है अब मेन पॉइंट यह है कि यह ट्रेक जो है जो वहां से आ रहा है और बीच में इसके रोड आ रही है तो अब सिन्ग वर्मेंट जो है वह इसके लिए क्या लाय अमल तैय करेगी कि वो किस तरह इस ट्रैक को बनाएगी या रोड के लिए तो पहले भी देखा था कि यहां पर से कच्रे को हटाया गिया है फेस्टू के अंदर और थोड़ा सा काम जो है वही है कि बहार की जो कच्रा वागारता उसको लेवलिंग की जारी है यहां से बाखी जो है वह कंडिशन तो काफी खराब है ट्रेक की वह स्टेशन की भी आप द आससे सब्सक तो इंशालल्ला केसियार का जो फेस वन है वह वही अपनी काम में उसके अंदर काफी तेजी आईवी है ट्रैक की इनहांसमेंट और ट्रैक के उपर जो काम वही चल रहा है आस चाहरा और अरन इस्टेशन के ऊपर भी जो है वह हो का hin तरक्याती काम जो है जो ह तो वहां की भी जो जब मैंने डिटेल्स चेक करीं तो उमीद एगे के 15 दिसंबर से जो है के स्टार्ट हो जाएगा जो सिटी स्टेशन से लेके आप समझ लें के औरंगी स्टेशन तक आएगा बदरिया साइट एरिया बल्दिया शाब लतीफ वजीर वेंशन से होते वे औरं अबरतना आजबा बाद स्टेशन पर मौजूओ लोगते और बदाने पर बारी कि लिए जो खटका बाराने जाने तो है